दोस्तों नमस्कार, आज मैं फिर से आ गया हूँ आप लोग के सामने और एक नया अनोखा रेसिपी लेके, paneer chop. ये बंगाली एक स्पेशल रेसिपी है। तो इसको बनाने के लिए हमने paneer ले लिया 400 ग्राम के करीब। इसको हम अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे, इस तरह से हाथ की मदद से मेल्ट कर लेंगे। मेल्ट करने के बाद इस तरह से डो बन के तैयार हो गया। अब इसमें थोड़ा सा कुछ मसाला ऐड करना है हमको। तो कॉर्नफ्लोर ले लिया एक बड़े चम्मच, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी चीनी और थोड़ा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा chat masala और थोड़ा सा kaju powder एक बड़े चम्मच के करीब मैंने डाल दिया। अब इस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। kaju powder और कॉर्नफ्लावर में एक बाइंडिंग देगा और kaju powder से क्या है, अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। तो ये हो गया, डो तैयार हो गया। उसमें थोड़ा सा मैंने पोर्शन ले लिया, उसको एक stuffing बनाई। उसमें हम धनिया का जड़ चॉप किया हुआ डाल दिया, भुना हुआ जीरा पाउडर थोड़ा डाल दिया, थोड़ा green chili chop, थोड़ा सा kishmis, थोड़ा chat masala, थोड़ा white seasme थोड़ी सी और थोड़ा सा kaju powder. इस तरह से हमको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब थोड़ा सा chilli powder डाल दिया ताकि इसका थोड़ा कलर, थोड़ा सा stuffing का कलर थोड़ा मैंने चेंज करने के लिए इसमें थोड़ा सा chilli powder डाल दिया। अब इसको छोटे छोटे बॉल में हम इस तरह से काट के एक साइड में रख लेंगे। अब वो मिक्स किया हुआ paneer को हम थोड़ा सा बॉल बना लेंगे। तो ये पाँच छः पीस बॉल हम मेरा बन के तैयार हो गया। अब इसको उस stuffing को इसमें डाल के एक अच्छा सा शेप दे के इसको हम चॉप बनाएंगे। देखिए इस तरह से इस तरह से हम शेप दे देंगे। ठीक है, इस तरह का शेप देके आप कोई भी शेप आप गोलाई में भी दे सकते हो, लंबा करके भी बना सकते हो, आपका मर्जी है। मैंने तो इस शेप में ले लिया। अब थोड़ा सा इसको एक bater में हमको डीप करना है, तो corn flour मैंने दो बड़े चम्मच ले लिया, आधा कप पानी डाल दिया उसमें और bater बन के तैयार हो गया। bater में इसको डीप करेंगे और हम इसको ब्रेड क्रम्ब में coating करेंगे। ये ब्रेड क्रम्ब मैंने ले लिया, तो इस तरह से coating करके देखिए इस तरह से coating कर लेना है। coating करके अब हम इसको तेल में fry करेंगे। इस तरह से coating हो coating हो चुका है। अब एक कढ़ाई में तेल रखा, कढ़ाई तेल को हमेशा मीडियम फ्लेम में ही रखें, ज़्यादा ओवर हीट होने से भी आपका जो चॉप जो है जल सकता है, काला भी पड़ सकता है। तो मीडियम फ्लेम में रखिए और इसको इतना से पकाइए, इसको दोनों तरफ से पलट पलट के पकाइए। ज़्यादा नहीं, पाँच से सात मिनट तक आपको पकाना है। तो चॉप जो है आपका बहुत ही स्वाद, बहुत ही अच्छा बनेगा। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से नरम, बहुत ही अच्छा एक रेसिपी है। इसको बना के बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा, बड़ों को भी पसंद आएगा। अब इसको बना के हमने तैयार कर लिया। प्लेट में Tomato sauce मैंने रख लिया। अब प्लेट में इस तरह से सजा के Tomato sauce के साथ गरम गरम सर्व करना है। देखिए, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।